अस्लाम अलेकूम सबसे पहले तो मैं आप सभी से यह पूछना चाहूँगा कि आप लोगों ने इसके पहले ब्लड डोनेट कप किया है अगर आप सुचेंगे तो मेजोरेटी ओफ पॉपुलेशन ने ब्लड डोनेट किया ही नहीं है सबसे पहले जिस जिन्होंने किया है उनका भी गैप काफी जादा होता है आप इमेजिन कीजिए अगर आपके घर में किसी वो खुन की जरूरत है और वो खुन अवेलेबल नहीं है अगर तो फिर कैसे लगेंगा आपको बस ये सोचिए एक बार और आज के दिन सुप्रिम ग्लोबल स्कूल पर आईए ब्लड डूनेट कीजिए मैं रिक्वेस्ट करूँ आप से जजाग लाँ से सुप्रिम ग्लोबल स्कूल के खास बसर जो फांडेशन है नोंने ब्लड डूनेट कीजिए है आप देख रहे हैं समाचार अभी हम मौज़ों थे सुप्रिम ग्लोबल इंग्लिश स्कूल पर यहाँ पर बसर फांडेशन के तरफ से ब्लड क्याम रखा गया है आज के करूना काल को चलते हुए लोग काफी परिशान है जिसको ब्लड नहीं मिल रहा है लेकिन बसर फांडेशन ने आज ब्लड क्याम रखा और एक नया जो नोजवान बच्चे है आज कल कि वो ब्लड देने के लिए काफी कत्रा थे आये यहां के बसर फांडेशन के ब्लड डोनेट करें और यह रिक्वेश्स है जो लोग नशे में लगे हुए है उनको चोड़ें कि उनका ना तो ब्लड काम में आता है और दूसरी मेरी क्या है रिक्वेस्ट्च चेवज़स् protesting की वेक्षिति ब्लड डोनेश्न की बहुत कमी हो गई है तो जिसका ब्ल्र कोपरेट किया है मैं सबसे पहले तो उनका शुक्री गुजार हूँ और यह लोगों ने ही मुझे मोटिवेट किया कि सर अपने को ब्लड डोनेशन कैम करना है और सारी कोशिश है और सारी मेहनत है आजकल के जो नौजवान है जो मेरे साथ जुड़े है अलहम्दुलिल्ला इन में कैम्प होना चाहिए हमारा और हम ऐसी एक्टिविटीस हर फिल्ड में चालू रखेंगे चाहे वो एजुकेशन में रहो चाहे मेडिकल फिल्ड में रहो या गरीबों के हल्प के लिए रहो बसर फॉंडिशन की तरफ से यह एक्टिविडीस हमेशे चालू रहेगी जो एज देखते हुए जो नौजाओन बच्चे तफखा है काफी नशे में मुक्त है आप उनको क्या मैसेज देना चाहूंगे उन सभी के लिए मेरा ये मैसेज है कि जो हम लोग इन सब तरह की फुदूल एक्टिविडी करने से अच्छा फुदूल शौख करने से अच्छा किसी गरीब की मदद अपनी तरफ से होती है अगर तो उसके लिए बढ़चर कर हिस्सा लेना चाहिए अपनी दरफ से जो भी होता करना चाहिए उन सब के लिए ये जवान बच्चे है जो जवान लड़के आजकल नशे में बहुत मुक्तिला है तो आपका क्या कहना है इसके बार मेरा ये कहना है कि नशा करने से खुद को भी परिशानी है और घरवालों को भी परिशानी है तो वो चीज छोड़ दीजिए और जैसा हम लोग काम कर रहे हैं आगे बढ़के तो ऐसा कैम के लिए फॉन्डिशन के लिए काम करिए और लोगों की मदद करिए झाल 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 प्रट्रोनेशन कैम्प है जिस तरह हमारे साथियों ने बेडिकर कैम्प रखा है ये खिद्मात खाविरे सताइश है जिस चीज की खौर्म को जोगत है वो इनी चीजों की जोगत है मैं मेरी जानिब से मेरी पार्टी के जानिब से मेरे साथ शहर जिरासदर और तरहम शारिक मच्पंदी साथ मौजूद है हम इनकी इम्मत अवज़र करने यह आए हैं और हम चाहते हैं कि मुस्तक्वी बेबी इन्शार और तरहाद बसर फांडेशन पहितर काम अज़ब दे सकेगा यही देख खायशाथ हमारी इनके साथ में शुक्रिया खुदा हुआ जैसे कि आप देख रहे हैं बसर फांडेशन जो है एक बहुत अच्छा काम कर रहा है न्यू जनरेशन इसके इंदर बठशड के इस्सा ले रही है तो बहुत खुशी होती है जब न्यू जनरेशन इस तरह के शोशल काम में शोशल एक्टिविटीज में आगे आती है तो हमें देखना है कि जो नौजवान जो दुसरे चीज़ों में बीजी है मुलविस है इस तरह के सोशल काम में आए ताकि एक सुसाइटी को हम अच्छे से अच्छे से सर्फ कर सके हमारे एक सुसाइटी को हम अच्छे से अच्छा काम करके दे सके आने वाले फ्यूचर आने वाले जनरेशन ही सब देखेंगी तो उन्हें एक अच्छा मेसेज जाएंगा कि सुसाइटी के लिए हमें क्या करना है बहुत बहुत धन्यवाद असलाम वाले कम सबसे पहले तो हम अल्ला का शुक्र अदा करते हैं कि हम बलड डोनेशन देने के काबिल है जिसकी वज़े से माशालला से हमने हैं बलड डोनेशन किया है और मैं अपने दोस्त अभाब को सबको यही अपील करूँगा कि जो भी ताकत और खुवत रखता है बलड डोनेशन की तो वो आए रोशन गेट अपने बसर सुपरियम ग्लोबल स्कूल रोशन गेट या बसर फाउंडिशन की जानिब से बलड डोनेशन कैम रखा गया है शाम छे बज़े तक तो मैं मेरे दोस्त अवाब से और जो भी जाने अन जाने जो भी दोस्त है मैं उसे अपील करूँगा कि वहाँ आए और बलड डोनेशन करें ताके समाज के अंदर एक अच्छा काम हो और लोग इससे ब्रत हासिल करें और लोगों के अंदर जो बुराईया और परिशानिया है इससे बहुत फायदा होता है लोगों को तो यही एक अपील है और गुजारीश है अभी तक कितने बलड दिये हैं मैंने 78 टाइम्स बलड देच चोक हूँ आज तक और अभी यहाँ पर जो है बसर फानडेशन के तरफ से इतना बड़िया कैम चल रहा है और हम लोग यह कोशिश कर रहे हैं कि सारी मानवता की कैसी सेवा की जाए और लोगों तक कैसे इंसानियत को पहुचाए जाए और ज्यादा ज्यादा मरीजों को कैसे सहायता दी जाए और उन लोगों कैसी रात पहुचाए जाए इसके लिए हमारी कोईश चल रही है मैं नौजवान बच्चों से यही अपिल करना चाहूँगा जो कमजोर है या बुज़ुद है वो सब आगे आए और ज्यादा ज्यादा लोगों में जो है चल फिर करके जावत दे के ब्लड डोनेशन ज्यादा ज्यादा करें क्योंकि आज मरीज बहुत है और करने के लिए ब्लड डोनेशन करने के लिए कम कम पाड़ जाती है और सब लोगों से निवेजन करता हूँ कि ज्यादा ज्यादा लोग आकर जल्द से जल्द अपना ताउन करे और खून क्या है हर तीन मेने में जो है बन जाने हो ली चीज़ है ये खुदरती निजाम बनाया हुआ है जो चीज़ काम में आएगी वो चीज़ बढ़ती रहेगी लेकिन हम उसका इस्तवाल नहीं करेंगे तो बिमारिया बढ़ेंगी तो बिमारियों से बचने के लिए कम से कम आगे आए और ज्यादा ज्यादा जो है ब्लड का ताउन करें